हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं दैनिक जीवन की आवश्यकता की। आज कैंसर बहुत भयावह हो गया है, जहाँ देखो हर दस परिवार में से एक को कैंसरग्रस्त। तो क्या क्या रीजन है, संभावित कारण है? सबसे पहला कि हमारा अविजातीय खानपान, अप्राकृतिक खानपान, रहन सहन, लाइफ स्टाइल, देर से सोना, देर से जागना, junk food, fast food, non veg का अधिक उपयोग, फिर वंश परम वंशानुगत परंपरागत ये डिजीज भी आजकल लोगों में आने लग गई है। फिर हैवी स्ट्रेस, इसके अतिरिक्त जो हम खाना बनाने के बर्तन उपयोग कर रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं या जिसमें बना रहे हैं, वो भी कैंसर के कारणों में से एक कारण हो सकता है। तो आइए हम इसी पर विचार करें। सबसे पहले एल्यूमिनियम। दैनिक जीवन में एल्यूमिनियम बहुत अच्छी तरह घुस गया है। प्राचीन काल में एल्यूमिनियम का आविष्कार ब्रिटेन के लोगों ने किया था हवाई जहाज बनाने के लिए। धीरे धीरे ये सस्ता पड़ने लगा और ये बर्तन बनाने के काम आने लगा और जो निम्न तबके के लोग थे वो काम लेने लगे। जेल में बंदियों को सजा के रूप में एल्यूमिनियम के बर्तनों में परोसा जाने लगा, वो एक सजा का पार्ट था। अब ये दैनिक जीवन का अंग कैसे बन गया? कहीं तो इडली कुकर के रूप में, कहीं प्रेशर कुकर के रूप में, और किसी किसी के पास बर्तन ही वो जल्दी यूज करना चाहते हैं ताकि उनका तापमान जल्दी गर्म होते हैं। एल्यूमिनियम बॉक्साइट का बना होता है। एल्यूमिनियम के बर्तन जब हम गर्म करते हैं, उसमें सब्जी पकाते हैं, तो वे हमारे भोजन के कैल्शियम और आयरन को सोख लेते हैं और अपने विषैले तत्व भोजन में छोड़ देते हैं, जो हमें किडनी, लीवर, कैंसर और एसिडिटी जैसी समस्याएं, त्वचा संबंधी विकार, न्यूरो संबंधी विकार की ओर ले जाते हैं। अभी हाल ही में रिसर्च हुई है, उसी में पाया गया कि मस्तिष्क संबंधी बीमारियां, जो अल्जाइमर्स जैसी बीमारी, उसका जब शोध की गई तो पाया गया उसमें एल्यूमिनियम के तत्व भी पाए गए, जिससे स्पष्ट है कि एल्यूमिनियम अल्जाइमर्स तक की बीमारी में हमें परेशान करता है, क्षति पहुंचाता है। अतः एल्यूमिनियम से हम बचें तो ज़्यादा अच्छा है। हमारा किडनी, दिल, लीवर, जिससे आप मुस्कुराते हैं, नर्वस सिस्टम, तो उसके लिए एल्यूमिनियम को अवॉइड करें। एल्यूमिनियम ही नहीं, दैनिक जीवन में हम फॉइल का बहुत प्रयोग करने लग गए हैं। फैशनवश, आधुनिकतावश एल्यूमिनियम के फॉइल बर्तनों पे, जो स्टील के जो बर्तन, सॉरी मिठाइयों पर जो वर्क होते हैं एल्यूमिनियम के, वे भी हमारी सेहत के लिए बहुत नुकसानदायक हैं।
तो इसके ऑल्टर में क्या कर सकते हैं आप? खाना आप या तो पतले सूती कपड़े में रैप करें, जिसको बहुत ज़रूरी है गर्म पानी साबुन से धोना, या फिर आप राइस पेपर या बटर पेपर में रैप करें। अखबार की स्याही में नहीं, अखबार में भी भोजन लपेटने की बहुत आदत है तो उससे बचें। तो ये तो ही एल्यूमिनियम की बात। दूसरा कि हमें कौन कौन से बर्तन उपयोगी हैं और कौन से अनुपयोगी। तो जो प्रचलन में है पीतल, लोग आजकल पीतल को पुराना फैशन मानने लग गए हैं, जबकि पीतल के बर्तनों में खाना बनाने से केवल सेवन परसेंट पोषक तत्व नष्ट होते हैं, जबकि अन्यों में ज़्यादा होते हैं। पर ध्यान रखें, पीतल के बर्तन कलईदार हों। अगर कलईदार नहीं हो तो उनमें खट्टा नहीं पकाएं, अन्यथा वो जहर का काम करेगा। तो पीपल के जो पीतल के बर्तन हैं वो हमारे लिए निरापद हैं, भारी तले के होते हैं, सब्जियां उसमें जलती नहीं है, चिपकती नहीं है। फिर इसके बाद आता है कांसा। कांसा भी बहुत उपयोगी है। आजकल कांसा थोड़ा सा महंगा और फैशन में नहीं है, इसलिए इसको लोग दूर करे हुए हैं। कांसे के बर्तन में बनाने से भी पोषक तत्व केवल तीन परसेंट नष्ट होते हैं। तो कांसे के बर्तन में भोजन बनाना और खाना दोनों ही उपयोगी है। और फिर इसके बाद आता है तांबे का बर्तन। तांबे का पानी सदियों से लीवर के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। रात को तांबे के पात्र में तुलसी पत्तों की एक बंच भिगो दें और सुबह उस पानी को पी लें। आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है, संक्रामक रोग दूर होते हैं। दूसरा, कैंसर कोशिकाओं तक को मारने का काम करता है। तांबे का बर्तन उपयोग में लाना बहुत अच्छा है, लेकिन तांबे के बर्तन में वही खटाई वाली चीज़ें, नींबू, टमाटर, कैरी इत्यादि डालकर नहीं बनाएं, अन्यथा उसका जो विषैला तत्व है वो हमारे अंदर आ जाएगा। वो अपने विषैले तत्व हमारे भोजन में छोड़ने लगते हैं और जो तांबा हमें लीवर के लिए लाभप्रद है वो ही नुकसानदेह बन जाता है। इसी तरह से अगर हम पीतल के बर्तन तो अच्छे हैं ही, जो कि हमारे कृमि रोग, कफ, वायु दोष का नाश करते हैं, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ। और तांबे का बर्तन भी लीवर के लिए बहुत अच्छी औषधि है। अब इसी के बाद आता है लोहे के बर्तन। लोहा शरीर में जरूरी पोषक तत्वों को बढ़ाता है। लोहे के बर्तन में फॉलिक एसिड पाया जाता है, जिससे शरीर में खून खून में आयरन की मात्रा बढ़ जाती है और भरपूर पोषण मिलता है। अतः हम नॉन स्टिक की अपेक्षा लोहे के तवे, लोहे के बर्तन का उपयोग करें। नॉन स्टिक बर्तनों में जो ब्लैक कोटिंग होती है थोड़ी सी भी घिस जाती है तो वो हमारे लीवर के लिए, किडनी के लिए, हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। अतः आप आयरन के बर्तनों का उपयोग करें। आयरन के बर्तनों में अगर आप सब्जी बना के खाते हैं तो आयरन स्वाभाविक रूप से आपके भोजन में शामिल हो जाता है और शरीर में आयरन की कमी नहीं रहती। पर ध्यान रखें, आयरन के बर्तन में अगर आप नींबू टमाटर डाल रहे हैं, बनाते ही अलग कर लें, फिर उसमें नहीं छोड़ें, अन्यथा उसका रंग काला पड़ जाएगा और अधिक आयरन भी हमें सुपाच्य नहीं होता, आपको लूज मोशन भी हो सकते हैं, इस बात का ध्यान रखें। फिर आता है स्टील का नंबर। स्टील लोहे में कार्बन, क्रोमियम और निकल मिलाकर बनाया जाता है। ये एक निरापद है, इसका समप्रभाव रहता है, ये किसी तरह का नुकसान और लाभ दोनों ही नहीं करता। लेकिन पतले होने से इनमें सब्जियां, दूध वगैरह जलते हैं, इसलिए स्टील का बर्तन हम यूज कर सकते हैं। अब इसी के साथ साथ अब इसके बाद होता है कांच के बर्तन, जो आप सभी यूज कर रहे होंगे। कांच के बर्तन भी निरापद है, उसमें खटाई वगैरह सभी रखी जा सकती है, उसमें किसी प्रकार का हार्म नहीं होता। पर कांच के बर्तन ज़्यादातर माइक्रोवेव में काम लिए जाते हैं। ध्यान रहे, आप माइक्रोवेव का अधिक उपयोग नहीं करें, उसमें कन्वेक्शन का उपयोग कर सकते हैं, ओटीजी का उपयोग करें माइक्रोवेव में भी, क्योंकि अगर हम उसमें माइक्रो में चीज़ें पकाएंगे पूरी पूरी आधा घंटा एक घंटा, तो हमें उसके रेडिएशन के नेगेटिव इफेक्ट भुगतने को तैयार रहना पड़ेगा। इसलिए कोई अगर सूखी सब्जी गर्म करनी है तीस सेकंड के लिए तो आप उसमें गर्म कर रहे हैं तो पोषक तत्व बच जाएंगे नष्ट होने से। और अगर गीली सब्जी है तो आप अपने जिस बर्तन में बनाए उसमें भी गर्म कर सकते हैं। ध्यान रहे कि ज़्यादातर सब्जियां हम हाथों हाथ बनाएं खाएं, कोशिश करें कि हमें बार बार में गर्म नहीं करनी पड़े। हम जो फूड वार्मर होता है उसी में रखकर उनको गर्म करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। इसके अतिरिक्त होते हैं चांदी के बर्तन। हमारी भारतीय संस्कृति में चांदी के बर्तनों का बहुत महत्व है। बच्चे के जन्म के पश्चात ही उसके ननियाल से उसे गिफ्ट किए जाते हैं। चांदी के गिलास, कटोरी, चम्मच तिजोरी में रखने को नहीं। ये माना जाता है कि अगर 12 वर्ष तक बच्चा चांदी के गिलास में दूध पिए, चांदी के बर्तन में खाएं, तो उसका मस्तिष्क सक्रिय हो जाता है, न्यूरोट्रांसमीटर।
अच्छे से सीक्रेट्स होते हैं, उसकी बुद्धि तेजोमय हो जाती है। तो चांदी का और दूसरा एग्रेसिव नहीं होता, बच्चे की बुद्धि मतलब स्वभाव शांत रहता है, विकसित होता है, चंद्रमा की तरह ध्वल प्रकाश होता है चांदी के। जिसको भी बीपी हाई रहता हो, एग्रेसिव हो, उसे चांदी के बर्तन में खाना खाना चाहिए अगर संभव हो। नहीं तो हमारा जो पुराने पत्तल बने होते थे, पत्तल का एक पेड़ होता है जिसको आज हम भूले जा रहे हैं। अगर आप पत्तल में खाते हैं, आप केले के पेड़ अगर आपके पास बहुत सारे हैं तो केले के पेड़ के पत्तों पर खाएं, पत्तल में खाएं, उसका आनंद और स्वाद दोनों है। केले के पत्ते से बहुत सारे पोषक तत्व हमें केवल मात्र खाना परोस कर खाने से ही मिल जाते हैं, जो स्किन एलर्जी को दूर करता है, एंटीऑक्सीडेंट है। केले का पित्त कैंसर के रोगियों के लिए बहुत ही लाभप्रद होता है, इसलिए हम पत्तल में खा सकते हैं। इसके साथ साथ आजकल प्लास्टिक के बर्तन चल रहे हैं, बिल्कुल बेकार हैं। उसमें से गर्म चीज़ डालने से ही उसके जो विषैले तत्व निकलते हैं वो हमारे लीवर, किडनी, हार्ट सबको नुकसान पहुंचाते हैं। जितने भी ऑफिशियल प्रोफेशनल लोग हैं, अक्सर ऑफिसेज में देखा गया है, या तो वो एल्यूमिनियम की केटली में चाय लेके आता है जो बहुत हार्मफुल है, या जितनी भी लेबर क्लास है हमारी वो प्लास्टिक की थैलियों में चाय पैक कर करके ले आती हैं और पीते रहते हैं लगातार, दिन में चार चाय छह चाय का पता नहीं, वो प्लास्टिक की थैलियों। हम लोग ध्यान नहीं दे रहे, समाज में बहुत सारे काम हो रहे हैं, पर इन प्लास्टिक की थैलियों को चाहे बैन कर दिया गया हो, लेकिन चाय वाले के यहाँ से नहीं। तो इन पन्नी में हमारे भाई बहन जो चाय पी रहे हैं उन पन्नी की, वो अपने किडनी, लीवर सबको डैमेज कर रहे हैं, कैंसर को निमंत्रण दे रहे हैं। ये भयावह बीमारी किसको कब आ जाएगी वैसे ही हमें पता नहीं, पर हो सके तो इसको बचाएं। प्लास्टिक के टिफिन, प्लास्टिक की बॉटल्स, माइक्रोवेव में प्लास्टिक के रैक, ये बिल्कुल गलत है। प्लास्टिक को जहाँ तक संभव हो हटाएं। प्लास्टिक की बॉटल्स की बजाय आप यूज करें मिट्टी की बॉटल्स आ रही हैं, सबसे अच्छे हैं मिट्टी के बर्तन। मिट्टी हमारी माँ है, इस मिट्टी में बड़े हुए हैं, पले हैं। मिट्टी पंच तत्वों का स्रोत है। तो मिट्टी का जो घड़ा हमारे रखने की प्रथा थी, कृपया फ्रिज की बजाय मिट्टी के घड़े का प्रयोग करें। ये आपको पंच तत्वों के पोषक तत्व देगा। जितने विटामिन्स है, मिनरल्स है, कैल्शियम है, सारे कुछ मिलेंगे मिट्टी के घड़े में। मिट्टी के घड़े से आके हम शौक से आज भी चूल्हे पे बनी रोटी खाना पसंद करते हैं। मिट्टी के तवे हम यूज कर सकते हैं, कम से कम हफ्ते में दो तीन दिन तो यूज करिए। लोहे के तवे यूज करिए। कास्ट आयरन के बर्तन भी बहुत अच्छे होते हैं, आयरन के या मिट्टी के तवे यूज करें। आजकल होटल्स में जब हम महंगे आहार खाने को जाते हैं, एक सजावट के रूप में मिट्टी की चीज़ों की सजावट होती है, लैम्प भी मिट्टी का, मिट्टी की छोटी छोटी हांडियाँ, छोटे छोटे सिकोरे। अगर आप पश्चिम बंगाल की तरह जाएंगे, कलकत्ता में जो मिष्टी दोई होती है उसका राज होता है मिट्टी की कटोरी में दही का जमाना, गुड़ डाल के। तो आप भी इस मिट्टी का प्रयोग करें, ना कि दूर करें मिट्टी के बर्तनों का। देखिए, आप जितने कांच के महंगे महंगे बर्तन खरीदते हैं, मिट्टी के बर्तन उससे बहुत सस्ते होते हैं। दो चार बार आप उनको साफ करिए, फिर बेकार हो जाते हैं तो फेंक के फिर नए ले आइए। अगर आप एक बार सेहत से खिलवाड़ करते हैं तो आपके लाखों के बिल और आपका शरीर खराब हो जाता है। इसकी बजाय जहाँ संभव हो मिट्टी के बर्तन दही जमाने में, दूध रखने के लिए, सब्जियां रखने के लिए, या एकाध सब्जियां आप हांडी में पकाना शुरू करिए, स्वाद देखिए। पुरातन समय में जो मिट्टी के कुंडे में कांजा बनता था, मिट्टी के कुंडों में दही जमाया जाता था, उसका स्वाद इतना अच्छा है कि आप बड़े से बड़े फाइव स्टार होटल में भी अवेल नहीं कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मिट्टी के बर्तनों का सुंदर प्रयोग करें, जिससे हमारे देश में बेरोजगारी भी दूर हो सके, लोगों को काम मिल सके, हमारी पुरातन संस्कृति लौट सके और आप सब लोग स्वस्थ जीवन सुधार सकें। तो welcome at Prakartik Chikitsalaya Bapu Nagar Jaipur, इतनी सुंदर सुंदर सेहत की चीज़ों के लिए thank you. सभी लोग इसको पूरा सुने और कमेंट करें। Thanks to all.